अगर आप शिवजी के सच्चे भक्त हैं तो कृपया वीडियो देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। केदारनाथ यात्रा की एक डरावना सच। हर हिंदू की इच्छा होती है कि वह अपने जीवन में कम से कम एक बार kedarnath मंदिर जरूर जाए। जो लोग मंदिर जाते हैं या घोड़े या खच्चर पर मंदिर जाने की योजना बनाते हैं, क्या वे जानते हैं कि केदारनाथ की यात्रा करने वाले जानवरों को इस पवित्र यात्रा में कितना कष्ट होता है? क्या आप जानते हैं कि मंदिर में भारी बोझ और कठोर वातावरण में ले जाए जाने के दौरान इन सैकड़ों मासूम जानवरों की पैर फिसलने या अन्य कारणों से मौत हो जाती है? पिछले साल केदारनाथ यात्रा के दौरान तीन सौ पचास से ज्यादा खच्चरों और घोड़ों की मौत हो गई थी। उनके अधिकांश शरीर मंदाकिनी नदी में फेंक दिए गए थे। दो हज़ार तेईस की यात्रा में यात्रियों को ले जाते समय सोलह दिनों में सोलह घोड़ों की मौत हो गई। कुछ लोग खच्चर या घोड़े की पीठ पर बेरहमी से चाबुक मारते हैं जो भार उठाने में असमर्थ हो गया है। जानवरों के प्रति इस क्रूरता के लिए इस साल कई यात्रियों के खिलाफ पशु दुर्व्यवहार के मामले दर्ज किए गए हैं। क्या आप दूसरों को कष्ट देकर ईश्वर को प्राप्त कर सकते हैं? पच्चीस अप्रैल से शुरू हुई इस यात्रा में हजारों घोड़े और खच्चर मालिकों ने हजारों पशुओं को किराए पर रजिस्टर करते देखा और सैकड़ों ने अपने जीवन की अंतिम यात्रा की। डॉक्टरों के मुताबिक गौरीकुंड से आने जाने का सोलह किलोमीटर का रास्ता, चढ़ाई उतरना और बर्फ से ढकी विपदा जानवरों की जान बेरहमी से ले लेती है। वे भूख, प्यास और बेचैन यात्राओं से मर जाते हैं। कई जानवर गंभीर संक्रमण से पीड़ित होते हैं। जानवरों को अपने बीमार शरीर के साथ किराए का भुगतान करने के लिए मजबूर किया जाता है और मालिकों को उनकी मृत्यु पर पछतावा नहीं होता है, क्योंकि जानवर के मरने से पहले वे उसे निचोड़ते हैं और उसके जैसे दस जानवर खरीदने की कीमत ढूंढते हैं, बार बार किराया देते हैं। केदारनाथ जाएं, भगवान को ढूंढ रहे हैं तो पैदल चले या हेलीकॉप्टर ले, लेकिन इतना तय है कि जानवरों की पीठ पर बैठकर उन्हें मौत के मुंह में धकेल देने से आपको भगवान नहीं मिलेंगे।